दोस्तों, आप लोगों ने हॉरर कॉमेडी से भरी बहुत सारी मूवीज देखी होंगी, लेकिन आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ वो मूवी सबकी जुबान पर है, जिसने डराने के साथ साथ आप लोगों को हंसाया है। जिस मूवी का नाम है स्त्री। यह मूवी अमर कौशिक के डायरेक्शन में बनी हुई है और जल्दी सिनेमा घरों में स्त्री टू भी आने वाली है। और आज मैं इस मूवी के फर्स्ट सीक्वल को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और अगर आप लोग इसी तरह की और भी मूवीज देखना और पाना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा। तो दोस्तों आइए एक्सप्लेन करते हैं मूवी को। मूवी की शुरुआत होती है मध्य प्रदेश के चंदेरी गांव के एक छोटे से कस्बे से, जहां पर हम देखते हैं कि गांव की हर एक दीवार पर और साथ ही लोगों के घरों के बाहर यह लिखा होता है, ओ स्त्री कल आना। बेसिकली इस गांव के अंदर एक चुड़ैल आती है और घर के दरवाजे खटखटाती है और जो भी दरवाजा ओपन कर देता है वो चुड़ैल उसको उठाकर अपने साथ ले जाती है, लेकिन उसके कपड़े वहीं पर रह जाते हैं। मीन्स यहाँ पर चुड़ैल आदमियों को नंगा करके ले जाती है और उनके कपड़े वहीं पर छोड़ देती है। दरअसल ये सारी घटना मर्दों के साथ घटित होती है, जिसके बाद हम एक घर को देखते हैं जिसके घर के बाहर स्त्री आना तो लिखा हुआ था, लेकिन उसमें से कल शब्द मिट चुका था, इसलिए स्त्री उसके घर के अंदर चली जाती है। वहाँ पर एक आदमी था जो कि हल्का हो रहा था। स्त्री तभी उसका नाम पुकारती है और वह जैसे पीछे मुड़कर देखता है उसी वक्त स्त्री उसकी जान ले लेती है। इसके बाद कहानी प्रेजेंट में जाती है। हम देखते हैं इस मूवी के लीड कैरेक्टर राजकुमार राव को, जिसका नाम इस मूवी के अंदर बिक्की होता है। बिक्की यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा टेलर होता है और इतना अच्छा टेलर था कि कुछ मिनटों में किसी भी कपड़े को तैयार कर सकता था। और वहीं पूरे गांव के अंदर पूजा का माहौल चल रहा था और यहाँ पर पूरे गांव के अंदर स्त्री का ख्वाब चालू हो चुका था, क्योंकि पूजा की चार रातों तक स्त्री यहाँ पर मर्दों को लेने के लिए आती है और उन्हें ले जाने के बाद उनके कपड़े वहीं पर छोड़ जाती है। इसके बाद हम विक्की को देखते हैं जो कि अपने घर की छत के ऊपर बैठा हुआ था, लेकिन तभी उसके पास श्रद्धा आती है अपना एक गरारा सिलवाने के लिए। और यहाँ पर श्रद्धा भी इस गाँव के अंदर केवल पूजा के लिए आई थी और वो विक्की से बोलती है कि शाम को पूजा के वक्त मंदिर के अंदर मिलेंगे। इसके बाद तभी विक्की अपने दोस्तों के साथ पूजा में जाता है और पूजा से लौटते वक्त वो अपने दोस्तों को घर जाने को बोलता है और वहीं मंदिर के बाहर श्रद्धा से मिलता है। अब यहाँ पर श्रद्धा मंदिर के अंदर बिल्कुल भी नहीं जाती, ऐसा क्यों है वो तो इस मूवी के अंदर नहीं बताया गया। खैर उसके बाद तभी यहाँ पर शुरू होती है पहली रात, जब स्त्री लोगों पर अटैक करेगी। पहली रात को ही रात के अंधेरे में बिट्टू और जाना दोनों ही अकेले जा रहे थे, लेकिन तभी वहाँ पर रुद्र भैया आते हैं और उन्हें समझाते हैं कि तुम रात के अंधेरे में ऐसे मत घूमो। मीन्स स्त्री अब लोगों का शिकार करना चालू कर चुकी है और वह उन्हें बताते हैं स्त्री से बचने की कुछ टिप। पहली बात तो अगर किसी काम से आपको निकलना है तो अकेले ही निकलना, यानी कि कुछ लोगों को साथ में लेकर निकलना। और अगर स्त्री आपका नाम लेकर आपको पुकारे तो आपको पीछे मुड़कर बिल्कुल भी नहीं देखना, मीन्स बस आगे चलते जाना है। तीसरी बात, जब स्त्री आपको पुकारेगी तो आप पूरी तरीके से सुन्न रह जाएंगे और पीछे मुड़कर देख लेंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आपने ऐसा कर लिया तो आपकी मौत पक्की है। और साथ ही वो ये भी बताते हैं कि चप्पलों को हाथ में लेकर आगे की तरफ बढ़ते रहना। खैर उसके बाद तभी रुद्र भैया के पास शर्मा नाम की एक लड़की का कॉल आता है और तभी वो वहाँ से चले जाते हैं। अब बिट्टू और जना दोनों ही डरे सहमे से वहाँ से जा रहे होते हैं, लेकिन तभी इन्हें कुछ अजीबो गरीब आवाजें आती हैं और इन्हें रात के वक्त जंगल की तरफ झाड़ियों में दो डरावनी आंखें दिखाई देती हैं।
जिसके कारण डर जाते हैं और वहाँ से फौरन ही भागने लगते हैं। अब भागते भागते विक्की के पास पहुँच जाते हैं और यहाँ पर नाच गाना हो रहा था। अब जिस घर के अंदर यह नाच गाना हो रहा था, उस घर के बाहर भी यही लिखा हुआ था, वो स्त्री कल आना। लेकिन जब भी नाच गाने का प्रोग्राम खत्म होता है, उसके बाद यहाँ पर हम विक्की को देख पाते हैं, जो कि बाहर आकर दीवार के ऊपर टॉयलेट कर देता है, जिसके चक्कर में वहाँ पर कल सब मिट चुका था। अब इसका मतलब हो चुका था वो स्त्री आना। और तभी उसी रात को स्त्री उस घर के अंदर एक आदमी को उठाकर ले जाती है। और जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, स्त्री जब भी आती है उनके कपड़े वहीं पर छोड़ जाती है और ऐसा ही हुआ था। और उसके गायब हो जाने के बाद गाँव के अंदर स्त्री का खौफ और भी ज्यादा फैल चुका था। तभी हम देखते हैं कि श्रद्धा ने विक्की से एक पत्र के द्वारा कुछ ऐसी अजीबोगरीब चीजें मंगाई थी, जिस सामग्री को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि इसको काले जादू के लिए उपयोग किया जाता है। विक्की के दोस्त भी काफी ज्यादा शौक थे, लेकिन विक्की उसकी इन ख्वाहिशों को पूरा करता है। जो भी उसने मंगाया था वह इन सभी चीजों को इकट्ठा करता है और जब वह दूसरी रात पूजा में जाता है तो श्रद्धा को वहाँ सारी चीजें दे देता है। लेकिन यहाँ पर हैरानी की बात यह थी कि श्रद्धा आज भी लेट आई थी और इसीलिए वह पूजा में शामिल नहीं हो पाई थी। और जब विक्की उसे पूजा का प्रसाद देता है तो वो भी नहीं खाती, तभी वो उसे अजीबो गरीब जगह ले जाती है। यहाँ पर पूरे तरीके से अंधेरा था और घना जंगल था। वहाँ पर जाकर विक्की उसके घाघरे का नाप लेने लगता है, लेकिन थोड़ी देर के बाद श्रद्धा वहाँ से गायब हो जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं विक्की के दोस्तों को बिट्टू और जना उस लड़की के बारे में बात कर रहे थे, यानी कि श्रद्धा के बारे में। उन्हें लग रहा था कि वह एक स्त्री है, क्योंकि आज तक श्रद्धा को विक्की के अलावा उन लोगों में से किसी ने नहीं देखा था। और हैरानी की बात तो ये थी कि वह पूजा के समय प्रकट होती है और ऊपर से उसने ऐसी अजीबोगरीब सामग्री मंगाई थी जो कि काले जादू के लिए उपयोग की जाती है। उसके बाद अब हम देखते हैं कि बिट्टू और जना दोनों ही अपने घर पर जा रहे थे, लेकिन घनी रात को जंगल के रास्ते पर उसकी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो जाता है। इसलिए जना बिट्टू को यहाँ पर काफी ज्यादा डांटता है, क्योंकि स्त्री के खौफ से सभी लोग जी रहे थे। अब पेट्रोल खत्म होने के चक्कर में दोनों पैदल ही अपने घर पर जाते हैं और बिट्टू अपने घर के रास्ते और जना अपने घर के रास्ते निकल जाते हैं, यानी कि दोनों अलग हो जाते हैं। और यहाँ पर जना जब अपने घर जा रहा था तभी रात के वक्त स्त्री उसे आवाज देती है। पहली बार में तो वो पीछे मुड़कर नहीं देखता क्योंकि उसे रुद्र भैया की बातें याद आ जाती हैं और दूसरी बार में भी वो पीछे नहीं मुड़ता, लेकिन तीसरी बार स्त्री उसको आवाज देती है तो वह एक बहुत ही बड़ी गलती कर देता है। वह जैसी पीछे मुड़कर देखता है तभी स्त्री फौरन उसे वहाँ से ले जाती है। अब जना के गायब होने के बाद बिट्टू को उसका काफी दुख था, इसलिए वह विक्की को भी समझाता है कि जिस लड़की के साथ वो प्यार में पड़ा है वह स्त्री है, इसलिए वो कृपया सावधान रहे। वह बताता है कि उसको तुम्हारे अलावा किसी ने नहीं देखा और वह पूजा के वक्त ही प्रकट होती है और तो और मंदिरों में भी नहीं जाती, ना ही वहाँ का प्रसाद खाती। अब यहाँ पर विक्की को भी अपने दोस्त बिट्टू की बात पर यकीन हो रहा था। इसके बाद हम देखते हैं विक्की श्रद्धा के घाघरे को सिलता है और फौरन ही सिलकर वह उसे उसी जगह पर मिलता है और उसके घर वालों को दे देता है। अब उसे उस पर शक हो रहा था, इसलिए वह उससे पूछता है कि कल रात स्त्री ने उसके दोस्त जना को उठा लिया है। वह उसे बातों बातों में पूछता है कि कहीं तुम ही तो स्त्री नहीं हो, अगर हो तो मेरे दोस्त को वापस कर दो, वह बहुत ही अच्छा लड़का है। लेकिन अब यहाँ पर श्रद्धा उसकी बातों पर कुछ भी जवाब नहीं दे रही थी और थोड़ी देर के बाद वहाँ से गायब हो जाती है। इसलिए अब यहाँ पर विक्की को कुछ भी समझ नहीं आता। अब बिट्टू और विक्की काफी डर गए थे इसलिए अब वह फैसला करते हैं एक ऐसे आदमी के पास जाने का जो कि इस सब कामों में काफी नॉलेज रखता हो। और तभी बिट्टू उसको रुद्र भैया के पास ले जाता है। वह जाने के बाद वह स्त्री के बारे में पूछते हैं। उनके पास एक किताब थी, चंद्रेड़ी पुराण ऐसी कुछ। तभी वह उस किताब के अंदर पढ़कर उन्हें बताते हैं, कई साल पहले शहर में एक वैश्या हुआ करती थी। शहर का हर मर्द उसके सपने देखा करता था, लेकिन तभी उसे एक ऐसा व्यक्ति मिला जो कि उसकी आत्मा से प्यार करता था। दोनों ने शादी करने का फैसला लिया, लेकिन समाज वालों को यह बिल्कुल ही मंजूर नहीं था, क्योंकि आखिर एक वैश्या अपना घर कैसे बसा सकती है। इसलिए समाज वालों ने मिलकर उसको और उन दोनों को जान से मार दिया और अब मौत के बाद वह अपने उसी अधूरे प्यार की तलाश कर रही है। और उसके अगले पन्ने पर स्त्री से बचने के कुछ उपाय भी लिखे हुए थे, लेकिन अफसोस उस किताब के अगले पन्ने फटे हुए थे। लेकिन उसी किताब के अंदर उनको एक महल दिखाई देता है जो कि काफी खंडर था और हैरानी की बात तो यह है कि वह महल उन्हीं के गांव के अंदर था। इसलिए रुद्र भैया, विक्की और बिट्टू तीनों जने इस बात का पता लगाने के लिए उसी महल के अंदर जाते हैं। वह महल देखने में काफी डरावना था और रात काफी हो रही थी, इसलिए तीनों काफी डर रहे थे। इसलिए तीनों अलग रास्ते पर जाते हैं और सोचते हैं कि शायद उनका दोस्त जना उनको कहीं पर मिल जाए। लेकिन अब यहाँ पर स्त्री विक्की को पीछे से आवाज लगाती है, लेकिन वह पीछे मुड़कर नहीं देखता और वह दूसरी बार आवाज लगाती है, लेकिन विक्की पीछे नहीं देखता। जिसके बाद स्त्री तीसरी बार आवाज लगाती है और विक्की इस बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखता, क्योंकि उसे रुद्र भैया की वह सारी बातें याद थी। लेकिन थोड़ी देर के बाद वह पता करता है कि उसके पीछे कोई भी नहीं है और जब वह जैसे ही पीछे मुड़कर देखता है तभी स्त्री वहां से चलकर उसके पास आती है। लेकिन उसी वक्त वह श्रद्धा वहां पर आ जाती है और अपनी शक्ति के जरिए उस स्त्री को रोक लेती है। तभी वहां से स्त्री भाग जाती है, जिसके बाद वो दोनों जान बचाकर उस महल से बाहर निकलते हैं। और अब बिट्टू और बाकी लोगों को यकीन हो चुका था कि श्रद्धा स्त्री नहीं है। वह बताती है कि वह इस गाँव के अंदर पूजा के लिए इसलिए होती है क्योंकि उसने भी इस स्त्री के जरिए किसी अपने को खोया है और उसी की तलाश कर रही है। इसलिए सभी को श्रद्धा पर यकीन हो जाता है और वो सब मिल जाते हैं और अब उस स्त्री से बचने का उपाय ढूंढते हैं। और जब यह अपने घर जा रहे होते हैं तभी रास्ते में उन्हें जना दिखाई देता है जो कि पूरे तरीके से नंगा था। यह लोग सही सलामत जना को अपने घर पर ले जाकर छोड़ देते हैं, लेकिन देखने में जना बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं दिख रहा था। उस स्त्री ने उसको अपने कब्जे में कर लिया था। उसी रात को जना कुछ घर के बाहर वो स्त्री कल आना कल शब्द को मिटा देता है, जिसके बाद वह स्त्री घर के अंदर हमला करती है और वहाँ के कुछ मर्दों को लेकर चली जाती है। और जब बिट्टू जना से मिलने के लिए जाता है तो वह पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं था। वह अजीबोगरीब प्रकार की हरकतें करता है और सभी लोगों को मारना शुरू कर देता है, लेकिन किसी तरह से श्रद्धा अपनी शक्तियों से उसे रोक लेती है। और दोस्तों आप लोग मैं यहाँ पर बता दूं, श्रद्धा के पास यहाँ पर शक्तियों की एक विद्या थी जिसकी वजह से वह इस तरह की शक्तियों को रोक सकती थी। तो यह सभी के सभी लोग फैसला करते हैं उस इंसान के पास जाने का जिसने इस किताब को लिखा था। उस किताब के पन्ने तो फट चुके थे, लेकिन जिसने इस किताब को लिखा था उसे कुछ याद होगा। इसलिए रुद्र भैया उन सभी को एक आदमी के पास लेकर जाते हैं, जहां वो आदमी बताता है गांव वालों ने स्त्री की कभी इज्जत नहीं की, इसलिए अब गांव में जो भी मर्द जब तक जिंदा रहेगा वह स्त्री किसी को भी नहीं छोड़ेगी, सबको मार डालेगी। और वह उन्हें ये भी बताता है स्त्री को केवल वही रोक सकता है जो कि बरगद के पेड़ की गोद में जन्मा हो, उसका रंग गेरुआ हो और उसकी नाक लंबी हो और साथ ही समझे वो खुद को अपना राजा और भी काफी सारी चीजें। और इसी के साथ साथ उनके साथ ही देखते हैं कि वह सारी की सारी चीजें विक्की के अंदर मैच हो रही थी। जी हाँ दोस्तों, विक्की अपने गांव के बरगद के पेड़ की गोद में जन्मा था और साथ ही उसकी नाक भी लंबी थी। और यहाँ पर दोस्तों हमें एक और चीज मालूम चलती है, उसकी माँ एक तवायफ थी। जी हाँ दोस्तों, जहाँ उसके पिता और बाकी सबने उसे छुपा कर रखा था। और यहाँ पर उन लोगों को स्त्री से लड़ने वाला एक रक्षक मिल चुका था, इसलिए वह विक्की को तैयार करते हैं और पूरी तरह से दूल्हा बना देते हैं। और वही एक महल बना हुआ था, वह उस महल को पूरी तरीके से सजा देते हैं। उन सभी लोगों को यह लग रहा था कि इससे स्वागत की भूखी है। इसमें श्रद्धा उससे कहती है कि तुम उसे लालच देना और वह जैसे ही तुम्हारे पास आए तभी इस चाकू से उसके दिल पर वार कर देना। वह विक्की को उसी जगह पर छोड़ देते हैं और महल के बाहर लिख देते हैं वो स्त्री आना, जिससे कि स्त्री यहाँ पढ़कर अंदर आ जाए। और होता भी कुछ ऐसा ही है। आखिरी रात को स्त्री उसी के पास जाती है। बिट्टू, रुद्र भैया और श्रद्धा यह तीनों चुपकर देख रहे थे, लेकिन तभी उसी रात को जना उन लोगों पर हमला करता है क्योंकि वह स्त्री के कंट्रोल में था। वह जैसे ही उन पर हमला करता है तभी स्त्री वहां आकर विक्की को उठाकर उसी पुराने वाले महल के अंदर ले जाती है। यह लोग जैसे तैसे करके जना को कंट्रोल करते हैं और उसी पुराने वाले महल की तरफ चले जाते हैं। वहां जाकर विक्की स्वागत मनाने की तैयारी करता है, लेकिन तभी स्त्री चिल्लाने लगती है और तभी उसे ऐसा लगता है कि वह यह सब नहीं करना चाहती। अब थोड़ी देर के बाद स्त्री उसके करीब आती है और उसकी आंखों में देखने लगती है और विक्की भी उसकी आंखों में देख रहा था। लेकिन श्रद्धा वहां आकर स्त्री पर हमला कर देती है और वह उससे कहती है जल्दी से इस चाकू से उसके दिल पर वार कर दो। लेकिन विक्की यहाँ पर ऐसा नहीं करता। वह श्रद्धा से कहता है कि अगर मैं भी उस पर वार करके उसको मार दूंगा तो गांव वालों और मुझ में क्या फर्क रह जाएगा, और वह उस पर तरस खाता है और उसे नहीं मारता। लेकिन थोड़ी देर के बाद स्त्री फिर से उनके पास आती है और वह विक्की को चिल्ला चिल्ला कर देखने लगती है। जब विक्की काफी डर रहा था तभी श्रद्धा उसे मारने के लिए चाकू उसके पास फेंकती है और अब इस तरह स्त्री भड़क जाती है, श्रद्धा के ऊपर हमला करती है। लेकिन वह इससे पहले श्रद्धा को मार पाती तभी विक्की पीछे से जाकर उसकी चोटी काट देता है, क्योंकि श्रद्धा ने उसे बताया था चोटी काटने से उसकी ताकत खत्म हो जाएगी, बस वह मरेगी नहीं। और ऐसा होते ही स्त्री वहां से चली जाती है। उसके जाते ही वह दोनों उस महल से बाहर निकलते हैं और इसके बाद वह स्त्री सभी पुरुषों को छोड़ देती है और श्रद्धा उस चोटी को उठाकर ले गई थी। अब जब गांव की सारे पुरुष मिल जाते हैं तो वहां का नेता इन लोगों को इनाम देता है और इनका गांव के अंदर काफी नाम हो जाता है। इसके बाद श्रद्धा अब इस गांव को छोड़कर जा रही होती है, जहां पर वह बस स्टॉप पर अपनी बस का वेट कर रही थी। विक्की उसे काफी रोकता है, उसका नाम नंबर पता करने की कोशिश करता है, लेकिन कुछ भी नहीं पता चलता और वह बस में बैठकर वहां से चली जाती है। रास्ते में जाते वक्त हम देखते हैं कि श्रद्धा के हाथों में स्त्री की चोटी थी, जहां उसने वहां से उठा लिया था। तभी वह चोटी को अपने बालों में लगा लेती है और वहां से गायब हो जाती है। और आखिर हम मूवी के एंड में हम देख पाते हैं गाँव वाले अब स्त्री का काफी इज्जत करते हैं और उन लोगों ने वहां पर स्त्री की एक मूर्ति बनाई थी जिसके नीचे लिखा हुआ है ओ स्त्री रक्षा करना। और मूवी के एंड में वहीं पर हम स्त्री को देख पाते हैं जो कि अपनी मूर्ति के आगे खड़ी हुई थी। और इसी के साथ इस बेहतरीन मूवी की कहानी यहीं पर समाप्त होती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये मूवी काफी पसंद आई होगी, क्योंकि इसके अंदर डरने के साथ साथ काफी ज्यादा कॉमेडी भी है। और दोस्तों इसका अगला सीक्वल जल्दी आने वाला है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मूवी को काफी ज्यादा प्यार दोगे।
और दोस्तों, और इसी तरह की आप लोग और भी मूवीज देखना और पाना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगली बेहतरीन मूवी के साथ। जय हिंद दोस्तों।